मैं चैनल तो इस ड्रामा के पार्ट 11 के स्टार्टिंग होती है और हमें दिखाया जाता है दो माईने बाद का सीन जहापर यहान कई पर जा रही होती है तब पीछे से सुईन आके उसको पर गन पॉइंट कर देती है यह देखके वो डढ़ जाती है और कहती है कि तुम चाहती ऐसा करते हुए सुईन को देख लेता है यहान इफान को देख उसे हिल्प करने के लिए कहती है तो इफान आके सुईन के पास से गन ले लेता है और मिस्टर लिव को बला के कहता है कि तुम यहान को लेके रूम के अंदर जाओ यह कहके वो सुईन को लेके अपने साथ चला जाता है, जिनके जाने के बाद यान मिस्टर लिव से कहती है, कि मिस्टर लिव आप ये मत भूलिए कि आप वुफ के बिट्लर होना कि मुफ फामिलि ये सुनके, मिस्टर लिव खुश होते हैं कि आ आपकी अम जूए ष्याइं वागती हैं कि आपकी grace कर लेथाय और के ली तम एक निकर पनें men को करें कि एक तबिए उस्की मारे इसने के लिए ने को दौण करें कि मर मेठा होता है कर लिया हूँ क्योंकि ऐख और मेठ वह पर यान आाती है यह उसके पास के कहती है कि तुम्हारी दिमाग में चल किया रहा है जिस पर वो कहता है कि कुछ भी नहीं तुम बता तुम्हें किया चाहिए जिस पर यान बताती है कि मेरा एक रिक्वेस्ट है किया तो मुझे रिक्वेस्ट के रखोगे पादर मुझे पर ट्रस्ट किजिए मैं इसे जिन्दा नहीं छोरूँगी दूशे तरह इफान इसे देखते हुए कह रहा होता है मुझे पता है कि तुम कुछ भी नहीं भूली हो तुमें सब कुछ याद है तुम बस ना टक करें अपने मेवरी लोस्ट होने का बस ऐसे ही मैं तुम्हें रिपे कर सकता हूँ अगले सिन्में हम देखते है यान जाती है चर्ज नियान से मिलने के लिए नियान उसे एक चीज़ी तो वह कहता है कि यह रहा जो तुमी चाहिए और यान उसे ले लेती है तो यान उसे कहता है कि तुम इफान को मार की नहीं देती हो जिस पर वह कहती है मैं उसे जिन्दा रखके उसे सब कुछ छेंड़ना चाहती हूँ उसके पोस्टर सबूटर से वह भी अगले सिन में हम देखते है गुम मेंचन का सीन जहाँ पर इफान बैटा वह होता है और वहाँ पर मेंगा के कहता है कि आप सुईन को दो बारा एपलोड क्यों भीज रहे हो वह तो बस आपके बारे में वोरीड हो रही थी कि आप उस यान के उपर दो बारा बिलीट करने वाले हो उसने पहले भी जूट बोला था ये सुन वह कहता है तुम के अपने मूँ को चूप रखोगे कि तुम्हें मेरे डिजिजिजन पर कोई शक है जिस पहो कहता है तो आप उसे बताते क्यों नहीं हो कि उसके फादर नहीं आपके फैमिली को मारा था ये सुन वह कहता है कि तुम डारेक्ली मनना चाहते हो तुम मुझे अब ये बताओ कि तुम यूँचैंग में जाके क्या पता चला है जिस पह में गयता है कि शेन नियान अपने फोर्स से जो यहाँ पर डिबलॉक्मिंग करवा रहा है और उसने बस गूट तेंग वे को ठीच नहीं हो गगई हो यह सुन की यान कहती है कि मैं प्रिटेंड कर रही है मिलोस्ट होने का та वह कहती एब देखो तुम यह फासर एक जूटा और शेयम्लेस बरिग्लेसादा है तुम भी वह वह यह अच्छा ही हुआ है यह सुनके यान उसको पर नाइफ रख देती है तब यहाँ पर लीन और इफान आ जाता है इफान को देख सुइन कहती है कि इफान देखो यह लगकी तुमसे जूट कह रही थी मैंने बस इसके फादर के बारें बताया और यह आप मुझे मालना चाहत तब ही इवान लिन कहता है कि तुम वैवान प्षटाओगे ये याद रखना उन लोह के से लिए फादर We 라 guard तो तुम्हेरे पास station map भी होगा, वो map मुझे दो जिस पे वो कहा थी, सब लोग इसी बार में बात कर रहे हैं, मेरे फादर 15 सल लगा दिये थे, उस map को खोलने के लिए, लेकिने वो नाकाम रहे थे, ये सुन नियान बोल, अगर हमारे पास वो map होगा, तो हम और भी जिता forces को कठा कर सकते हैं, ताकि हम उससे असानी से deal कर सके, ये सुनके वो कोई सोचने लगती है, अगले सिन में हम देखते है, यान को जो की सोच रही होती है, इफान लंबे टाइम से फेर शुरा को ढून रहा है, लेकिन मैंने जब उसे फेर शुरा दिया था, उसने वो मुझे बा Жोज करते हैं, कहते हैं, कि तो मैं चाहिए क्या, ये सुनके यान कहती है, कि मैं चल्यू कह रहे हैं थे मुझे टेजर मैप के बारे में, जो कि मेरी फादर के फेर शुरा के अंदर है, क्या तुम उसे खोल सकते हैं? ये सुन इफान बोला, कि तुम मैं ऋपन कर सकता ह Państwo कि या पैसे और धन दर जाती है अग्ले सिंद मैं यान नियान से पूछ रही होती लिए कि तुम ने मुझे पूछ तो बना मैं वहीं मेडियस्टन भान केस आके आके निचेंग घान के और सूरिशशंड दर है अग्ले सिंद मैं zg बावन ङसको अग्ले म और कि डॉक्टर जैंग को बुला कर लेकर आओ फिर वो चला जाता है और यान अंदर जा रही होती है तो लीन उसे रोक लेती है और कहती है कि तुम अभी मिस्टर मो के पास नहीं जा सकती हो और अगले सिन में हम देखते हैं यान को जो कि कोई सोच रही होती है कि अबर मिस्टर लीव आते है मिस्टर लीव उससे कहा रही होते है कि क्या तुम उसके बारे में वरीड हो रही हो जिस बोग कहती है कि मैंने अपने आखों से उसे पने फादर को मारते हुए देखा है लेकिन सब लोग कहा रहे है कि मेरे फादर मर गए तो अच्छे ही हुआ है आप तो मेरे फादर के सब बहुत साल से हो आप बता सकते हो कि या उन्होंने कुछ गलत काम किया है इस बोग कहते है कि मुझे ऐसा नहीं लगता आपके फादर एक honest businessman थी यह कै कि हो चले जाते है अगले से में हम देखते ही यान को जो कि बाहर सनों में करी ही होती है और सोच रही होती है कि अभी winter है और हम देखते है flashbacks है जापर बिश्पन में एक बार winter के मौसम में ही उसके फादर उसे इसी mention लेकर आये थे और कह रहे थे उससे कि अब से ये mention हमारा है ये सुनके वो बहुँज हैपी हुई थी और prison में अब जब वो पीछे मुड़ती है तो उसके पीछे खरवा होता है इफान इफान उसके पास आता है तो यान उसे पुछती है तुम्हें अब कैसा लग रहा है ये सुनके इफान कहता है कि अभी मुझे अच्छा लग रहा है यान कहती है कि चलो तो फिर हम इस स्नो में डांस करते है एक साथ तो फिर यह तुन्हें एक सब डांस करने लगते हैं डांस करते करते हैं यान उसे कहती है कि मुझे जपना आता है उस जपने में तुम मुझे माना चाहते है और में तुमें मानना चाहती है यह सुन इफान कहता है कि तो आखिर में कौन किसको मारता है यह सुनके यान कहती है कि आखिर में में तुम्हें मार देता है वो भी अपने हाथों से यह सुनके वो कहता है कि यह तुम बहुत अच्छा है कि तुम मुझे मार देते हो तब ही हो गिरने वाली होती है तो इसा नहीं उसे पकल लेता है यान कहती है, तुम इरे जिद्नă काईन कीव हो यसनुब वो कहता है, या तुम भूल गई हो कि तुम मेरी वुमैन हो अच्छा बहुत हुआ तुम अंदर जाओ, बहुत ज़दा या पर ठंड है इस इसके साथ यह पार्ट यह परी खतम होता हैं मिलते नेक्स पार्ट के साथ जो की जेल दी आने वाला है तक तक के लिए टेक केर एंड बबाई इस इसके साथ यह